हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने चैनल S J Hindi recipe में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे इमली की चटपटी चटकारे वाली चटनी, जो चाट में इस्तेमाल होती है। बहुत ज़्यादा टेस्टी एकदम। अब चटनी है तो चटकारे वाली भी होगी। तो चलो इसके लिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और अभी हम क्या करेंगे, गैस हमने ऑन किया है, पानी रख दिया है गुनगुना होने के लिए। थोड़ा सा इमली भिगोनी है ना, तो फिर गुनगुना पानी में ना थोड़ा भिगो देंगे तो एक घंटे में बहुत जल्दी ये भीग जाएगी। तो हमने इमली ली है 200 ग्राम के करीब हमने इमली ली है, बहुत ज़्यादा खट्टी खट्टी सी, और इनको ना थोड़ा पानी डाल के हम भिगो देंगे। ये मार्केट में बड़े आसानी से मिल जाती है, किसी भी पंसारी कहीं भी दुकान में ये बहुत आसानी से मिल जाती, कभी-कभी सब्जी वाले भैया लोगों के पास भी मिल जाती है। तो अभी हमने क्या किया है, इमली भिगो दिया है और इसको ढक देंगे। एक घंटे में ही ये भीग जाएगी बहुत अच्छी तरह से। गुनगुने पानी में है ना तो बहुत जल्दी भीग जाती है, वरना अगर ठंडा पानी डालने से थोड़ा सा देर लगती है, इतना आसान नहीं, लेकिन फिर भी एक घंटे में करीब हो जाती है। तो हमारी ये इमली ना बहुत जल्दी गल गई थी, गर्म पानी था तो इसलिए हमें एक घंटा भी नहीं लगा, एक घंटे के लिए भिगोना था, लेकिन ये आधे घंटे में मैंने देखा तो अच्छे से ये भीग गई है, एकदम बढ़िया सी फूल गई है। तो अभी हम इसको हाथ से इस तरह से मसल मसल के ना इसका जो गूदा है ना वो गूद वो निकाल लेंगे इसकी एकदम बढ़िया सी, और बीज जो है ना सारे इसके रेसे हैं, बीज हैं, इनको अलग कर देंगे। तो पानी डाल डाल के इस तरह से हम इसको अच्छे से बीज अलग कर देंगे। तो इस तरह से हाथ से अच्छे से मसल से हो जाती है। तो अभी इसका जो हम निकला है ना पल्प जो निकला है, तो इसको हम, हम छन्नी से छानेंगे, जिससे ना थोड़े से जो इसकी गंदगी थोड़ी होती है ना वो नहीं आएगी, जैसे छिलके हैं रेसे हैं वो नहीं आएंगे। तो अब इसको थोड़ा सा पानी हम डाल डाल के इस तरह से हम छान लेंगे। मोटी छन्नी हमने लिया है तो इस तरह से हम छान लेंगे। तो पल्प जो इमली का है ना वो बढ़िया सा बाहर से एकदम बढ़िया निकल जाएगा, अच्छे से छन जाएगा और गंदगी भी नहीं आएगी, जो इसके रेसे छिलके हैं इमली के वो भी नहीं आएंगे। तो इमली के पल्प को हम इस तरह से इसे छान लेंगे। छानने से ना एकदम स्मूथ सी बढ़िया सी हमारी जो निकलती है ना पल्प जो इमली का निकलता है, ये बहुत अच्छा रहता है। तो इस तरह से देखो सारे जो बीज जो थे, बीज छिलके थे वो सारे सब रह गए, और हमने पानी डाल के इसको अच्छे से और पानी मिलाया, गुनगुना ही पानी मिलाया, लेकिन इसको अच्छे से निकाल लिया है। तो ये हमारा हो गया है, दो गिलास के करीब हमारा हो गया है, तैयार हो गया, आधा लीटर होगा। तो अभी हम क्या करेंगे, फिर से हम गैस ऑन करेंगे और रखेंगे, पैन रखो, कढ़ाई रखो। तो मैंने ये छोटू सी कढ़ाई रखी है, ये छोटी छोटी चीज़ें बनाने के लिए बहुत छोटी सी कढ़ाई ना ये बड़ी अच्छी रहती है। तो सारा सा जो इमली का पल्प है ना वो सारा रस इसमें डाल देंगे और इसको उबलने देंगे थोड़ा सा।
बहुत जल्दी बन जाती है, झटपट बन जाती है, इसमें ना कोई झंझट ही ना कुछ भी नहीं है। तो अभी जब तक उसमें एक उबाल आता है इतनी देर हम क्या करें, गुड़ ले लेंगे। गुड़ हमने गुड़ से भी बना सकते हो, चीनी से भी बना सकते हो, लेकिन ये ना थोड़ा सा हम चटकारे वाली बढ़िया सी बना रहे हैं ना, तो थोड़ा सा गुड़ की बनाएँगे। तो हमने लिया है 200 ग्राम इमली है, तो 200 ग्राम ही हमने गुड़ लिया है। ये बढ़िया मसाले वाला गुड़ है ना, तो मसाले वाला गुड़ इससे तो मसाले हमको और एक्स्ट्रा जो बहुत ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बढ़िया सा हमारा रूखा सा गुड़ है तो तैयार हो जाएगा। तो अभी हम देख लेते हैं इसमें जो गंदगी है ना थोड़ा सा ऊपर आ जाती है इस तरह से, तो इसको हम ना थोड़ा सा साइड में करते जाएँगे, लेकिन अभी गुड़ डाल देते हैं पहले। और गुड़ डाल के, डालने के साथ साथ में जितनी इसकी जो गंदगी ऊपर जैसे आ जाती है ना इस तरह से, इसे फेना जैसे, तो इसको हम साइड कर कर के इस तरह से हम चम्मच के सहायता से निकाल देंगे। इसको हम इस तरह से निकाल देंगे। जैसे जैसे उबाल आता जाएगा इसमें जो गंदगी जो ऊपर है ना निकलती जाएगी, जो फेना जैसे टाइप का होता है ना, हल्की सी गंदगी होती है, तो ये निकल जाएगी सारी। हम इसी तरह से निकाल देंगे और बस इसको खोलने देंगे, पकने देंगे। तो अभी हम डाल देते हैं इसमें आधा चम्मच हमने डाल दिया है इसमें काला नमक। सफ़ेद नमक नहीं डालेंगे, काला नमक ही डाला है। वैसे आप सफ़ेद नमक भी डाल सकते हो। इसके साथ में हमने डाल दिया है थोड़ा सा चाट मसाला। चटपटे के लिए थोड़ा सा चाट मसाला भी हमने डाल दिया है इसमें। और अभी हम डाल देंगे थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर। तो ये हमने डाल दिया, काश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया है। और साथ में डालेंगे थोड़ा सा मिर्च, जो थोड़ा सा तीखी वाली होती है ना, वो डालेंगे। तो उससे ना थोड़ा सा हमारा चटपटा जो हो जाएगा, बढ़िया सी एकदम तीखी वाली, वो मज़ेदार सी चटनी हो जाएगी। तो इसके साथ में ना कोई भी रेसिपी बनाओ तो बहुत ज़्यादा फिर मसालों की कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं होती। और इसको रोटी पराठे के साथ भी ऐसे खा सकते हो, बहुत बढ़िया लगती है। चाट बनाओ, टिक्की बनाओ, कुछ भी है ना, एक बार इसको बना के रख लो तो कम से कम चार पाँच महीने भी आराम से चल जाती है। लेकिन क्योंकि इतनी थोड़ी थोड़ी हम लोग बनाते हैं, सभी लेडीज़ इतना थोड़ी बनाती हैं कि जो छः महीने भी नहीं चलती है, महीने दो महीने में ख़त्म हो जाती है, क्योंकि इतनी चीज़ें बनती हैं। तो अभी हमने गैस इसको बहुत एकदम डीम किया हुआ है। अभी हम डाल देंगे थोड़ा सा इसमें छोटी इलायची पाउडर डाल देंगे। तो बहुत ज़्यादा इसमें हमने मसाले वसाले कुछ भी नहीं ऐड किए हैं, क्योंकि गुड़ हमारा मसाले वाला था ना, तो इसलिए। और बस डाल देंगे थोड़ी सी हम इसमें किशमिश, किशमिश डालेंगे और थोड़े से हम डालेंगे खरबूजे के बीज, तरबूजे के बीज। खरबूजे को हो, तरबूजे के बीज हो तो ये डाल सकते हो। ये ऑप्शनल हैं, अगर आप डालना चाहो तो किशमिश या बीज खरबूजे तरबूज के नहीं डाल सक, डालना है तो नहीं डालो, कोई ज़रूरी नहीं है। मैंने डाल दिया है, थोड़ा सा अच्छा लगता है देखने में तो मैंने थोड़ा सा डाल दिया है इसमें।
तो इसको जब फूल जाएँगे ना किशमिश तो रोटी वगैरह के साथ खाओ ना तो बहुत मज़ा आता है, बहुत अच्छी लगती है। तो बस इतना ही हमने इसमें ड्राई फ्रूट डाला है। अगर इसमें आपको ड्राई फ्रूट और डालना है तो और भी डाल सकते हो। तो ये हो गई हमारी बढ़िया सी गाढ़ी गाढ़ी सी चटपटी सी चटनी हो गई है तैयार। इतनी गाढ़ी हो गई है ना, बस इस तरह से देख लेना है कि ये कितनी इसमें गाढ़ापन आ गया है और ना इसमें कुछ भी नहीं मिलाना है। बस ये इसी तरह से हमारी हो जाएगी तैयार। और थोड़ा सा हम डाल देंगे काली मिर्च पाउडर। तो हमने सबसे लास्ट में डाल दिया है काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा बिल्कुल डाला है। और उसके बाद में अब हम क्या करेंगे, गैस कर देंगे ऑफ। ये हमारी हो गई इमली की, गुड़ की इमली की सौंठ वाली खट्टी मीठी सी चटनी बढ़िया सी तैयार। और इसको ठंडा होने के लिए हमने रख दिया, तो अब ये हो गई है ठंडी। तो करीब हमने इसको 15 से 20 मिनट हमने रख दिया था ठंडी होने के लिए। अब हम क्या करेंगे, इसको भर के एयर टाइट डिब्बे में भर के इसको फ्रीज में लगा देना है। बस 2-3 महीने आराम से इसको चल जाएगी। इस तरह से पता चल जाता है, चमचे के पीछे जब लग जाती है ना एकदम गाढ़ी गाढ़ी सी, तो पता चलता है कि हमारी जो चटनी है ना बढ़िया परफेक्ट एकदम जम गई है, बढ़िया बन गई है। तो अभी हम कांच का ये लिया है एयर टाइट जार और इसमें हम भर के इसको रख देंगे। तो ये जब भी चाट बनाना हो, कुछ चाट बना बतासे खाने हो, तो इसके सभी चीज़ों के साथ में ये चाट के लिए तो बहुत ज़्यादा चटपटी वाली है। टिक्की बनाओ, बतासे खाओ, चाट बनाओ, कुछ भी बनाओ, इससे मज़ेदार इतना इतनी बढ़िया सी इमली की खट्टी मीठी चटमट चटपटी सी चटनी। और बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, 10 मिनट में बन के तैयार हो जाती। बस इमली थोड़ी देर भिगोना होता है और वह हमारी ये हो जाती है बढ़िया मज़ेदार सी तैयार। तो एक जार हमने ये भर के रख दिया है, जो थोड़ी सी हमारी और बच गई है, दो जार में हमारी आ जाएगी, तो दोनों को हम भर के रख देंगे। जो कमाली आराम से इस्तेमाल करते रहो, खाते रहो, बनाते रहो। तो आप फ्रेंड्स कब बना रहे हो, हमारी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। ये हो गई इमली की खट्टी मीठी चटपटी सी चटनी। तो फ्रेंड्स मिलेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, बाय। एंजॉय करिए मेरी रेसिपी, फुल वॉच करिए।